इसरो का पहला सूर्य मिशन आदित्य एल वन अपनी मंजिल के बेहद करीब पहुंच गया है। आज शाम 4 बजे इसे अपनी कक्षा में स्थापित किया जाएगा। आदित्य एल वन का आखिरी चरण बेहद महत्वपूर्ण और जटिल है। नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। इसरो और भारत के लिए आज का दिन बेहद खास है। इसरो का पहला सूर्य मिशन आदित्य एल वन इतिहास रचने के बेहद करीब पहुंच गया है। करीब तीन महीने का सफर तय कर आदित्य एल वन आज शाम चार बजे अपनी मंजिल पर पहुंच जाएगा। लैग्रेंज प्वाइंट वन यानी कि एल वन पर पहुंचने के साथ ही आदित्य एल वन अंतिम कक्षा में स्थापित हो जाएगा। आदित्य एल वन यहां पर दो साल तक सूर्य का अध्ययन करेगा और महत्वपूर्ण आंकड़े जुटाएगा। इसरो ने चंद्रयान तीन मिशन में सफलता हासिल करने के करीब दस दिन बाद अपने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को दो सितंबर को लॉन्च किया था। इस मिशन में सफलता मिलने के बाद भारत भी उन देशों में शामिल हो जाएगा जिन्होंने सूर्य के अध्ययन के लिए सूर्य के बेहद करीब पहुंचने में कामयाबी हासिल की है। इसरो प्रमुख एस सोमनाथ ने कहा कि आदित्य एल वन छह जनवरी को शाम चार बजे अपने एल वन पॉइंट पर पहुंचने वाला है और हम इसे वहां बनाए रखने के लिए अंतिम युद्धाभ्यास करने जा रहे हैं। अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंचने के बाद अंतरिक्ष यान बिना किसी ग्रहण के सूर्य को देख सकेगा। इसरो से मिली जानकारी के मुताबिक आदित्य एल वन अपनी यात्रा के कठिन पड़ाव पर है। ऑर्बिट में एंट्री कराने का काउंटडाउन शुरू हो गया है। आखिरी और बेहद जटिल पड़ाव को सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए इसरो की पूरी टीम जुटी हुई है। isro aditya l1 को पृथ्वी से लगभग पंद्रह लाख किलोमीटर दूर अंतिम गंतव्य सूर्य पृथ्वी प्रणाली के लैग्रेंज प्वाइंट वन पर स्थापित करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। ये पृथ्वी और सूर्य के बीच की कुल दूरी का केवल एक फीसदी है, जिसे हेलो कक्षा कहा जा रहा है। हेलो ऑर्बिट सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के घूमने के साथ साथ घूमेगा। इसके साथ लैग्रेंज पॉइंट तक पहुंचना इसलिए भी अहम है क्योंकि यहाँ पर धरती और सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल एक दूसरे को अपनी ओर खींचता है। इसरो ने इससे पहले बताया था, जब ये एल वन पॉइंट पर पहुंचेगा तब हमें इंजन को एक बार फिर से स्टार्ट करना होगा ताकि ये आगे ना बढ़े। ये उसी पॉइंट तक जाएगा और एक बार जब ये उस पर पहुंच जाएगा तो उसके चारों ओर घूमेगा और एल वन पर रह जाएगा। इसरो के इस मिशन का उद्देश्य सूर्य के कोरोना का निरीक्षण करना और पहले सूर्य पृथ्वी लैग्रेंजियन पॉइंट के चारों ओर एक प्रभा मंडल कक्षा से इसकी अत्यधिक गर्मी को समझना है। आदित्य एल वन अपने गंतव्य पर पहुंच जाएगा तो ये अगले पांच सालों तक सूर्य पर होने वाली विभिन्न घटनाओं का पता लगाने में मदद करेगा। ये मिशन सात पेलोड लेकर जा रहा है जो अलग-अलग वेव बैंड में फोटोस्फीयर यानी कि प्रकाश मंडल, क्रोमोस्फीयर यानी कि सूर्य की दिखाई देने वाली सतह से ठीक ऊपरी सतह और सूर्य की सबसे बाहरी परत यानी कि कोरोना पर रिसर्च करने में सूर्य की मदद करेगा।
इसमें से चार पैलोड ऐसे हैं जो सूर्य की ओर बढ़ते समय पड़ने वाले असर को रिकॉर्ड कर रहे हैं। वैज्ञानिकों को अब तक एल से सौर ज्वालाओं के high energy X-ray full solar disc image मिल चुके हैं। इसरो के सूर्य मिशन आदित्य एल को पूरी दुनिया उत्सुकता के साथ देख रही है। तो इस पर आपकी क्या राय है, जरूर बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।